हमें 18 डिब्बों को दो बराबर ढेरों में बांटना है। इसे कैसे लिखा जाए? भाग करने की इस क्रिया को तीन तरह से व्यक्त करें। भागफल का मान बताएँ। इसे हम कुछ इस तरह करेंगे। सबसे ऊपर का हिस्सा यहाँ देखिए। हमारे पास 18 डिब्बे हैं और इन्हें दो बराबर ढेरों में बांटना है, यानी हमें 18 को दो से भाग देना है। इसे हम कुछ इस तरह लिखेंगे। इसका सही मतलब क्या है, इस बारे में सोचेंगे। हम इसे लिख सकते हैं 18 बटे दो या 18 को दो से भाग देना। 18 को दो से भाग देना, ये इस तरह, या 18 भाग दो जो है 18 भाग दो। इसकी गणना करने से पहले देखते हैं कि हम क्या कर रहे हैं। हमें भागफल का मान भी बताना है। इसका अर्थ क्या हुआ? हमारे पास 18 डिब्बे हैं और इन्हें दो बराबर ढेरों में बांटना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बस हम पहुंचने वाले हैं। तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह। तो ये रहे हमारे अट्ठारह डिब्बे और इन्हें दो बराबर ढेरों में बांटना है। तो इन्हें दो बराबर ढेरों में बांटने के लिए मैं सिर्फ देखकर अनुमान लगाता हूँ। इन्हें कुछ इस तरह से दो हिस्सों में बांटता हूँ। जो ऊपर की ओर हैं उनका एक हिस्सा बनता है, ये देखिए ये बन रहा है एक हिस्सा, और जो नीचे की ओर हैं उनका अलग हिस्सा बनता है कुछ इस तरह से। दोनों ढेर बराबर हैं। हर ढेर में कितने डिब्बे हैं? ऊपर वाले ढेर में हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ डिब्बे, और नीचे वाले ढेर में हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ डिब्बे। अठारह डिब्बों को दो बराबर ढेरों में बांटने पर हर ढेर में नौ नौ डिब्बे होते हैं। इसका मतलब है अठारह को दो ढेरों में बांटने पर नौ होता है। अठारह में दो से भाग देने पर भागफल नौ होता है, यानी अठारह में दो नौ बार शामिल है।